Assalamu alaikum So today our topic is muscle strength अब इससे सबसे पहले उन्हें इंट्रडक्शन में पताया है कि active movement क्या होती है active movement वो movement होती है जो muscle के voluntary contraction से होती है muscle tissue जो होता है उसके voluntary property होती है मतलब जो भी voluntary muscle होगा उसमें contraction के property होती है अब active कैसे होगी जब इसको nerve impulse मिलेगी nerve impulse मिलेगी तो उसके ज़रिये जो response हाएगा उसने या करने effort लगानी है ताकि हम movement कर सके या कहीं पे अगर stabilization का जो भी response हाया है कि movement करवानी है या stabilization करवानी है वो करवाएंगे उसके बास structural feature देखते है voluntary या skeleton muscle के अब जो structure unit होता है किस भी voluntary या skeleton muscle का वो muscle fiber होता है large extrafusal होता है nature में अब इसकी shape क्या होती है cylindrical होता है diameter कितना होता है 20-40 mm in length होता है sorry ये length है और उसके बाद इसके diameter की बात करें तो 1 by 10 2 1 by 100 of millimeter होता है diameter उसके बाद किस में enclosed होता है एक sheet में enclosed होता है जो elastic in nature होती है और उस sheet को हम कहते है सार को Lima उसके बाद दो type के fibers होते है एक होते है red एक होते है white 1 by 1 को देखते है सबसे पहले है red fibers अब ये red क्यों होते है क्योंकि ये reach in blood supply होते है और इसमें red pigment जो होता है अब जब भी contaction होगी कोष stimulus हाएगा तो क्या करेंगी slowly contact करेंगे लेकिन बिना थकेगे लंबे टाइम के लिए contaction जो है उसको sustain कर सकते है या maintain कर सकते है और जब भी कोई anti-gravity muscle activity होनी होती तो इसमें ये वाले fiber सबसे ज़्यादा जो है अपना role play करते हैं और ये posture को maintain करते हैं is an example of red is an example of muscle that contain red muscle fibers फिर रहे comparatively white fibers अब दूसरे fibers जो पेलर होते हैं color में उसको हम कहते हैं white fibers जब भी कोई stimulus मिलेगा ये जल्दी-जल्दी respond करेंगे लिकिन जल्दी थक जाएंगे और जब भी कोई movement करवानी हो उसमें सबसे ज्यादा रोल जो है वो ये वाले fiber जो है वो प्ले करते हैं जैसे gastronemias उसके बाद उन्हेंने muscle के अरेंजमेंट की बात की muscle fibers जो होते हैं जुसरे के parallel लाई करते हैं उसके बाद groups बनाते हैं जुसरे के साथ और strong होते हैं connective tissue से ताके bundles बन सके ताके वो muscle की substance बना सकें अब muscle जो है दोनों extremities पे attach होता है bone से, cartilage से, fascia से fibrous tissue से जो continue होती है उस connective tissue के साथ जो muscle में जा रही है अब ये fibrous tissue जो है इसमें elastic non-contactile element होता है और ये concentrate करता है ताके narrow cord बना सके या फिर epineurosis बना सके then बना ये बताया है कि muscle की एक होती है origin एक होती है insertion जो ज़्यादा proximal part होता है उसको हम कहते हैं region और opposite part जो हम कहते है insertion next बना ये बताया है attachment जो होती है वो free होती है center की तरफ और insertion जो होती है fix होती है ताके muscle जो है वो work कर सके लेकिन वो fix अब जो मसल फॉर्म जो सबसे ज्यादा जिसकी वाइड रिंज होती है और स्पीड ओफ मूवमेंट जिसकी कॉंटेक्शन से पोडियूस होती है वह होते हैं लॉंग फ्यूजी फॉर्म मसल जिसमें सारे फाइबर जो हते हैं वह परलल होते हैं या सिरीज मुद्ग दूसरे के साथ और टेंडन औफ अटेड्च्मnnd के साथ अब इस अरेंजमेंट से क्या होता है नमबर मुल्स फाइबर जो होता है वह वहता है और लिमिटेड'D उत और मुल्स पावर जो है वो उसकी दिर्यक्ली परकॉशचनल हो जाता है उसके number of fiber stimulated के अब जितने ज़्यादा number of fiber जो हैं वो increase होंगी उतना ज़्यादा जो है उसकी power of contraction होगी हमने इसमें इसके कॉंक्ली इनकाली के number of fibers directly proportional to power of contraction या powerful contraction उसके बाद muscles को supply भी मिलती है nerve से जिसमें दोनों components आजाते हैं हमारे motor भी और sensitive fibers पहले उनने motor fiber को explain की है और उनने sensitive fiber को explain की है तो सबसे पहले हम motor fiber देखेते हैं motor fiber जो होता है उसमें cell होता है जो cell anterior होंसल और spinal cord या भी निकल्स ओफ किंगन नर्फ में present होता है इसको जो है बहुत सारे sources से stimulus मिल सकता है अब fiber या exon जो होता है इसका वो डिवाइड करता है और बहुत सारी branches देता है 50 to 150 muscle branches देता है जो टर्मिनेट करती है motor end plate में जो present होती है बिनीदा सार्कुलिमाव muscle fiber अगली चीज़ा मोटर यॉनिट क्या होता है motor neuron और muscle fiber दोनों जो हैं मिलके बनाते हैं motor unit अब यॉनिट कैसे होगा जैसे इसको stimulation मिलेगी अब जैसे stimulation मिली इसने impulses डिस्चार्च करने और ट्रांस्मिट करेंगी muscle fiber तक ताके वो contact करें अपनी maximum capacity maximum contaction जो है वो किस वज़ा से result करते है एक single stimulus आएगा उसके वज़ा से maximum contaction जो है वो result करेगी और उन्हें बताया है कि कोई भी एक्स्टुमिलस आया है अब उसे एक्स्टुमिलस के वज़से जितने ज्यादा number unit activate होंगे वो उस पुरे muscle की जो है वो strength को determine करेगा और contaction की strength कैसे determine होगी जब हम उसकी contaction में resistance दे दे देंगे ये था हमारा motor component या motor part उसके बाद सेंसी रिसेप्टर्स क्या क्या रिकॉर्ड करते हैं टैक्शन रिकॉर्ड करते हैं passive stretching की कितने रिगे का connection होई ये pain, deep pressure जो muscle और tendon में feel होता है और ये सारी impulses को convey किया जाता है CNS तक अब रिसेप्टर सेंसीटिव होते हैं stretching के लिए components होते हैं muscle spindle का जो लाइक करता है between its fibers के parallel और muscle response करता है जो भी stimulation होगी इसके स्टेप्स रिसेप्टर्स की जैसे ही muscle ने stretch किया है इसके stretch receptors stimulate होगे वहाँ इंटा मस्क्राटेंशन इंक्रीज हो जाएगी और receptor activate होगे जो है वो आगे further CNS को जो है वो message convey कर देंगे so sensor receptors का एक function हमने देख लिया है कि इन्होंने जो भी stretching या changes आये है उसको sense करना दूसर function का यह है कि इन्होंने motor unit की activity की efficiency जो है उसको increase करना होता है अब जो tendons में stress receptors होते हैं वो कैसे stimulatory active होंगे जब prolonged stretching होगी जो क्या कर देगी muscle contraction जो है उसको inhibit कर देगी और जो fiber tissue में sensory receptors होते हैं वो क्या करेंगे वो joints को surround करते हैं और same nerve में travel करते हैं जो muscle को supply करती है और reflex contraction होगा इन fibers का अगर उनको strain मिलता है ताके किसी किसम की joint injury होने से prevent हो सके हैं